हर नवंबर की तीसरे बुद्वार को हम विश्व स्यूपिडी दिवस मनाते हैं इस विश्व स्यूपिडी दिवस पर हम सब समझने की कोशिश कर रहे हैं और प्रात्मित्ता देने की कोशिश कर रहे हैं हेल्दी लंग्स को हम सभी जानते हैं कि पिछले दो वर्ष में ये अर्थ जिस महमारी से गुजरी है उसके बाद healthy lungs are the topmost priority आज अगर हम हमारी health issues को देखें तो ज़्यादा तर air pollution, smoking related इन सभी issues से हम externally हमारे नाजुक lungs को किसी ने किसी रूप में daily harm कर रहे हैं अब जरुरत आ गई है कि हम COPD जैसे जल्दी से पकड़ में आने वाले और ठीक होने वाले रोगों को जल्दी पकड़ें क्योंकि अगर ये medium से severe पे चला जाता है तो ये आजीवन व्यक्ति की capacity को hamper कर देता है COPD एक ऐसा रोग है जिसके लिए अच्छी अच्छी दवाईयां आ गई है pulmonary rehabilitation के द्वारा, proper nutrition के द्वारा और सबसे ज्यादा अगर आप environment में pollution कम करके tobacco related smoking कम करके अगर एक modification कर सकते हैं तो COPD से आप, आपके family members, हमारे friends और ultimately हमारी ये society पूरी तरह ठीकों के healthy lungs के हमारे theme को पूरी तरह प्रिकप कर सकते हैं Thank you